नमस्कार, मी anushree karandikar. Talk Time या कार्यक्रमामध्ये तुमचं सगळ्यांचं अगदी मनापासून स्वागत. Talk Time मध्ये आजचा आपला विषय आहे Colon Cancer जागरुकता आणि या विषयावर मार्गदर्शन करण्याकरता आता आपल्यासोबत आहेत Dr. Manoj Mulchandani. डॉक्टर, कार्यक्रमात तुमचं मनापासून स्वागत.
नमस्कार.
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 तर प्रेक्षक, कोलॉन कॅन्सरबद्दल आज आपण समजून घेणार आहोत. त्याच्याविषयी नेमकं काय काय करता येऊ शकतं, उपचार पद्धती नेमक्या कशा प्रकारे आहेत, Colon Cancer नेमकं होतो कशामुळे, त्याच्या मागची कारणं काय असू शकतात, या संपूर्ण अनुषंगाने आज आपल्याला डॉक्टर मार्गदर्शन करणार आहेत. त्याआधी आपण डॉक्टरांची थोडक्यात ओळख करून घेऊया. आपल्यासोबत आहेत Dr. Manoj Mulchandani. डॉक्टर मुलचंदानी यांनी युनायटेड किंगडममधून कोलोरेक्टल सर्जरीचं विशेष प्रशिक्षण पूर्ण केलेलं आहे. त्यांना लंडनमध्ये काम करण्याचा दहा वर्षाचा अनुभव आहे. ते कोलोरेक्टल कर्करोग, आतड्यांचा दाह आणि पेल्विक फ्लोअर समस्या यामध्ये तज्ज्ञ आहेत. त्याचबरोबर लेप्रोस्कोपिक आणि रोबोटिक कोलोरेक्टल शस्त्रक्रियामध्ये त्यांचं विशेष असं प्रावीण्य देखील आहे. विविध राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय बैठकांमध्ये त्यांना व्याख्यानांसाठीही आमंत्रित केलं जातं. गेल्या साडेसहा वर्षांपासून ते कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी रुग्णालयामध्ये त्यांची सेवा देत आहेत. अनेक जटिल, दुर्मिळ आणि आपत्कालीन जठरोगविषयक समस्या सोडवण्यात त्यांचं योगदान अत्यंत महत्त्वाचं देखील आहे. तर आजचा जो विषय प्रेक्षक पुन्हा एकदा समजून घ्या. आजचा विषय Colon Cancer जागरुकता. आपण थेट डॉक्टरांकडे जाऊया आणि आजच्या विषयाला सुरुवात करूया. डॉक्टर, आपण आज असं म्हणतोय की कोलॉन कॅन्सरबद्दल आपण जागरूकता निर्माण करणार आहोत, तर त्या दृष्टिकोनात कॅन्सर म्हटल्यानंतरच कुठेतरी लोकांना भीती वाटते आणि स्पेशली आज आपण जर का Colon Cancer म्हणतोय किंवा कोलोरेक्टल कॅन्सर म्हणतोय, तर त्या दृष्टिकोनात मला तुम्हाला विचारायचं आहे की हे जे कॅन्सरचे प्रकार आहेत, कोलॉन असेल किंवा कोलोरेक्टल असेल, नेमकी कशामुळे होतात आणि आज तुम्ही इतके वर्ष प्रॅक्टिस करताय, तुम्ही बाहेरही जाऊन शिकून आलाय, तिथेही प्रॅक्टिस करून आलाय, काय तुम्हाला दिसतं की आज आपल्याकडे सुद्धा कॅन्सरचं प्रमाण एवढं वाढत चाललंय, त्याच्यामागे पण काही वेगळी कारणं दिसून येतात का?
सो Colon Cancer या कोलोरेक्टल कैंसर बड़ी आंत का कैंसर होता है। बड़ी आंत लगभग एक मीटर की होती है और उसमें से रेक्टम लास्ट पंद्रह सेंटीमीटर का होता है, तो वो जगह के कैंसर को कोलोरेक्टल कैंसर बोलते हैं।
ओके.
कोलोरेक्टल कैंसर का इंसिडेंस लास्ट बीस साल से इंक्रीज हो रहा है और एग्जैक्ट uh, कारण ये कैंसर का नहीं मालूम है, बट जो एक्सेप्टेड थ्योरी है कि ये uh, एक एक्सेप्टेड थ्योरी जो रिकमेंडेड है कि वो पॉलिप से कैंसर बनते हैं।
ओके.
तो ये पॉलिप मतलब मस्सा बोलते हैं। ये मस्सा बनता है और सालों में दस आठ से दस सालों में वो बढ़ता है और वो कैंसर को कन्वर्ट होता है।
हम्म.
वो सबसे एक्सेप्टेबल थ्योरी है।
बर.
इसके और भी दूसरे रिस्क फैक्टर्स है जो हम आगे डिस्कस करेंगे, बट ये सबसे एक्सेप्टेबल थ्योरी है कोलोन और रेक्टल कैंसर की।
ओके. पण जसं आपण म्हणतो तसं की एक्झॅक्ट कारण आपण सांगू शकत नाही, परंतु आज कारणं पण वाढत आहेत आणि जसं तुम्ही म्हणालात की गेल्या वीस वर्षांमध्ये याचं प्रमाण पण कुठे ना कुठेतरी वाढत आहे. परंतु जसं आता तुम्ही उल्लेख केलात की आणखीन जे रिस्क रिस्क फॅक्टर आहेत किंवा धोका ज्यांनी होऊ शकतो, अशा गोष्टी नेमक्या कोणत्या कोणत्या असतात?
सो uh, इसके रिस्क फैक्टर्स नंबर वन एज है।
एज.
एज, ये कैंसर जनरली फिफ्टी इयर्स के बाद कॉमन है।
बर.
तो अगर हम 100 पेशेंट्स कोलोन और रेक्टल कैंसर के देखें तो 75 ऑफ देम, उसमें से 75 50 इयर्स से ज़्यादा होंगे। तो एज इज़ सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है ये कैंसर का।
ज़्यादा. ओके ओके
दूसरे रिस्क फैक्टर्स है, एक है जेनेटिक।
ओके
ये ये कैंसर्स फैमिलीज़ में भी रन कर सकता है और आजकल नए नए टेस्ट होने से पता चला है कि ऐसे कौन कौन से जीन्स है जिनमें फैमिली में कैंसर कॉमन है और ये फैमिली फैमिलियल कैंसर या जेनेटिक कैंसर जिसे हम बोलते हैं वो यंग एज में होता है।
हम्म हम्म ओके यंग एज में
तो अगर हम वो फैमिलीज़ को आइडेंटिफाई करें तो हम यंग एज में कैंसर से पहले ट्रीटमेंट कर सकते हैं या वेरी अर्ली कैंसर में ट्रीट कर सकते हैं।
कर सकते हैं, हाँ. अच्छा. ओके
तीसरा रिस्क फैक्टर है इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ हम बोलते हैं।
राइट
इसका मतलब बड़ी आंत में अल्सर्स या ज़ख्म होते हैं, उसे सिंपल लैंग्वेज में मैं अगर बताऊं तो उसमें अल्सरेटिव कोलाइटिस करके बीमारी है और क्रोन्स डिजीज़, ये दोनों बीमारियां ट्वेंटीज़ की एज से डायग्नोस होती है और ये बीमारियां आगे जाके कैंसर में कन्वर्ट हो सकती है या रिस्क बढ़ाती है।
हम्म हम्म राइट ओके हो सकते ओके
तो जो जो लोग ये बीमारी से सफ़र कर रहे हैं, बहुत ज़रूरी है कि वो रेगुलर ट्रीटमेंट लें या रेगुलर चेकअप्स करें, तो अगर वो कन्वर्ट हो तो इमीडिएट ट्रीटमेंट हो सके।
हम्म हम्म एब्सोल्युटली हम्म हम्म हम्म
तीसरा रिस्क फैक्टर है लाइफस्टाइल एंड डाइट।
एब्सोल्युटली
ये कैंसर्स का इंसिडेंस बढ़ने का कारण एक है एज कि हम ज़्यादा जी रहे हैं और दूसरा है lifestyle and diet related.
राइट हम्म Okay
So obese people में हर कैंसर कॉमन है और कोलोरेक्टल कैंसर भी ओबीस पीपल में कॉमन है।
ओके ओके
दूसरा है डाइट रिलेटेड, ज़्यादा मीट या प्रोसेस्ड मीट या प्रोसेस्ड फूड या ज़्यादा फैट खाने से ये कैंसर का इंसिडेंस बढ़ता है।
okay okay
lifestyle related less activity, हम अगर less activity, less exercise, less walking करें तो भी वो वो ग्रुप ऑफ पीपल में कैंसर का इंसिडेंस ज़्यादा पाया गया है।
हम्म ओके
ईटिंग मोर फाइबर, फाइबर ज़्यादा खाना मतलब ग्रीन वेजिटेबल्स, फ्रूट्स ज़्यादा खाना, उन उन ग्रुप ऑफ पीपल में ये कैंसर कम है।
हम्म
तो जो जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि लास्ट ट्वेंटी इयर्स में कैंसर का इंसिडेंस बढ़ रहा है और अपने देश में बढ़ रहा है, बिकॉज हम 20 साल पहले majority of the people would eat lot of बहुत ग्रीन वेजिटेबल्स और फ्रूट्स, और आज हम प्रोसेस फूड और मीट ज़्यादा खा रहे हैं।
बढ़ रहा है, हम्म एब्सोल्युटली
तो दैट इज़ वो एक कारण है ये बीमारी के इंसिडेंस का बढ़ने का।
ओके ओके सो जसं तुम्ही म्हणालात तसं हे तीन चार गोष्टी आहेत ज्या प्रामुख्याने आपण लक्ष दिलं पाहिजे. आणि जसं तुम्ही म्हणालात की जर का जेनेटिकल फॅक्टर्स असतील तर त्याच्यावरती आपण आधीच कॉन्सन्ट्रेट केलं, आयडेंटिफाय केलं तर त्याच्यावर आपण अर्ली स्टेजेसमध्ये उपचार सुद्धा करू शकतो.
यस यस
परंतु जसं आपण आताच कोलन कॅन्सरबद्दल बोलतोय, जागरूकतेच्या दृष्टीने मला तुम्हाला विचारायचं आहे की बऱ्याच वेळेला असं दिसून येतं की पुरुषांमध्ये याचं प्रमाण स्त्रियांपेक्षा थोडंसं जास्त आहे, तर असं नेमकं का आणि स्पेशली भारतीय पुरुषांमध्ये हे दिसून येतं?
बहुत ही माइनर डिफरेंस है हाँ between males and females.
ओके. बरं.
And India में ऐसा हो सकता है कि वो माइनर डिफरेंस है बिकॉज फीमेल्स ट्रीटमेंट को नहीं आती है।
राईट.
तो I would generally से जनरली ऐसा है कि बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है मेल्स और फीमेल्स के इंसिडेंस में, वेरी माइनर डिफरेंस है। uh, ये कैंसर इक्वली अफेक्ट करता है मेल्स और फीमेल्स को।
ओके. आणि जसं तुम्ही आता मगाशी मग उल्लेख केला तो म्हणजे पॉलिपचा, तर एक्झॅक्टली पॉलिप म्हणजे काय आणि मग कर्करोगाचं पॉलिप आणि जर एक नॉर्मल पॉलिप ह्याच्यामध्ये काही फरक असतो का, तो दिसून येतो का?
या पॉलिप या मस्सा हम बोलते हैं, वो ओवरग्रोथ ऑफ टिश्यू या नॉर्मल टिश्यू एक्सेस ग्रोथ होता है, वो होता है।
राईट.
uh, काफ़ी हद तक ये मस्से बिनाइन होते हैं या नॉन कैंसरस होते हैं और सर्टेन ग्रुप्स, कोई कोई ग्रुप के मस्से ऐसे होते हैं जो आगे जाके कैंसर में कन्वर्ट हो जाते हैं।
नॉन कॅन्सर कन्वर्ट होऊ शकतो.
तो ये मस्से अगर पता चलते हैं तो उन्हें निकाल सकते हैं और उन्हें कोलोनोस्कोपी या एंडोस्कोपी करके वो तरीके से निकाल सकते हैं, तो वो बगैर ऑपरेशन या माइनर प्रोसीजर से ये निकल जाते हैं। आजकल कोलोनोस्कोपी करने के टाइम पता चल सकता है, थोड़ी आइडिया हो सकती है कि ये मस्सा कौन से ग्रुप का है, इज़ इट अ ग्रुप जो कैंसर टाइप है या नहीं है।
ओके. हां, हां.
और काफ़ी उस अगर निकालने के बाद भी उसे टेस्ट किया जा सकता है कि वो ग्रुप में है कि नहीं।
ओके.
कोई कोई लोग को उनका इंटेस्टाइन की लाइनिंग में मस्से घड़ी घड़ी प्रोड्यूस करने की आदत होती है, उनकी इंटेस्टाइन की लाइनिंग को हम बोलते हैं अनस्टेबल।
हो. अच्छा.
तो वो अगर हम जिन्हें मस्सा निकलता है या जिन्हें पर्टिकुलर नंबर से ज़्यादा मस्से हैं या बड़ा साइज़ है, उनके बेसिस पे उनका रेगुलर कोलोनोस्कोपी करके अगर बनते हैं तो वो निकाल सकते हैं।
हं. हं.
तो वो बहुत आसान होता है वो ट्रीटमेंट करना।
हं.
जनरली ये मस्से को कैंसर में कन्वर्ट होने को बहुत साल लगते हैं, काफ़ी हद कभी-कभी दस साल भी लग सकते हैं।
अच्छा. ओके.
ये मस्से जनरली सिम्टम्स नहीं देते, तकलीफ नहीं देते हैं।
ओके.
तो काफ़ी हद तक अगर हम कोई और कारण से कोलोनोस्कोपी कर रहे हैं या हेल्थ चेकअप के कारण कर रहे हैं या जिन्हें ब्लीडिंग हुई है पाइल्स के कारण, उनके कारण करते हैं तो ये मस्से दिखते हैं।
पाइल्स, हां, राईट. अच्छा.
तो अगर वो ऐसे हैं जो आगे कैंसर को कन्वर्ट होते हैं तो उसी प्रोसीजर में वो निकाल सकते हैं।
ओके.
तो पोटेंशियली अगर वो कैंसरस टाइप है तो हम एक पेशेंट को आगे कैंसर होने से बचा सकते हैं ये मस्से मस्से निकालने से।
बचा सकते. नक्की. पण मगाशी जसं तुम्ही उल्लेख केलात अनुवंशिकतेचा किंवा जेनेटिक गोष्टींचा, तर कॅन्सरमध्ये हे प्रमाण कितपत आढळून येतं?
हाँ,
स्पेशली जेव्हा आपण आता कोलोरेक्टल किंवा कोलन कॅन्सरबद्दल बोलतोय, त्याच्यामध्ये जेनेटिक फॅक्टर एवढं वर्क करतात, इम्पॉर्टंट रोल असतो त्यांचा?
सो सिक्स टू ट्वेल्व परसेंट मतलब ऑलमोस्ट वन टेंथ ऑफ कैंसर्स जो कोलोरेक्टल कैंसर्स है उनमें जेनेटिक फैक्टर होता है।
ओके.
सो इट इज़ बहुत बड़ा इंसिडेंस है।
राईट.
अगर हम दस गुना गिने, टेन परसेंट गिने तो काफ़ी बड़ा इंसिडेंस है।
राईट.
और इसमें कोई कोई टाइप ऑफ कैंसर्स है जो फैमिलियल होते हैं, जिनमें फैमिली में, अ, कैंसर्स रन करते हैं।
हम्म, हम्म. हम्म.
जैसे मदर या फादर की फैमिली के साइड अगर हम अच्छी हिस्ट्री उन पेशेंट से पूछें तो वो फैमिली में वो बोलेंगे कि उनको Colon Cancer माँ को हुआ था।
हम्म.
जनरली, अ, अ, रिस्क फैक्टर होता है cancer below the age of 50 to 40।
Okay, okay.
So अगर वो एज में फैमिली में किसी कैंसर हुआ है तो उनके फर्स्ट डिग्री रिलेटिव्स को हायर इंसिडेंस होता है कैंसर होने को।
हम्म. होता है. हम्म.
काफ़ी कैंसर रिलेटेड सिंड्रोम्स होते हैं कि एक या एक ऑर्गन को छोड़ के नहीं, दो तीन ऑर्गन साथ में अफेक्ट होते हैं। तो एक Colon Cancer है, एक ओवेरियन कैंसर है, एंडोमेट्रियल कैंसर है।
हम्म.
ये कैंसर्स कभी-कभी एक, अ, ग्रुप होता है जिनमें साथ में आते हैं या आगे पीछे आ सकते हैं।
आ सकते हैं. हम्म.
तो जिन्हें यंग एज में या जिनकी फैमिली में यंग एज में समझो ओवेरियन कैंसर हुआ हो, यूट्राइन कैंसर हुआ हो या Colon Cancer हुआ हो, तो there is a good chance कि वो फैमिली में कैंसर्स हो सकते हैं और वो सबका वर्कअप करना चाहिए। आजकल जेनेटिक टेस्ट अवेलेबल है जो प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आप में कैंसर होने के चांसेस क्या है।
चान्सेस, राईट.
तो वो ग्रुप ऑफ पेशेंट्स में रेगुलर चेकअप करें तो may be pre cancerous condition में पता कर सकते हैं। दूसरी फैमिलियल, अ, कैंसर जो कॉमन है वो है पॉलिप रिलेटेड, जिनमें पेशेंट्स की फैमिलीज़ में चार चार सौ, पाँच पाँच सौ पॉलिप्स होते हैं।
पॉलिप. हम्म. बापरे!
हाँ, हो सकता है उन्हें कुछ तकलीफ नहीं हो, हो सकता है उन्हें ब्लीडिंग हो और वो फैमिली में वापस रन करती है।
बरं. अच्छा. ओके.
और प्रोफिलैक्टिकली अगर उनको है पॉलिप्स, तो अगर वो कोलोन पूरे पॉलिप्स, पॉलिप्स पूरे कोलोन में है तो वो कोलोन निकालने से हम वो कैंसर बचा सकते हैं।
ओके. राईट, राईट. ओके.
तो ये भी ग्रुप ऑफ फैमिलीज आती है।
बरोबर.
और जेनेटिक्स, अ, अवेलेबल है और उसमें रिसर्च हो रही है, तो हो सकता है नेक्स्ट 5 से 10 सालों में और टेस्ट से पता चले कि जिनसे कैंसर्स हम प्रिवेंट कर सके या जल्दी डायग्नोज कर सके।
हं. हं. बरोबर. प्रिव्हेंट कर नक्की. मला वाटतं अशा प्रकारचा रिसर्च झाला तर ते खूप फायदेशीर ठरू शकेल, जेणेकरून आपल्याला कॅन्सरसारख्या रोगामध्ये, आजारामध्ये सुद्धा आधीच कळू शकेल की आपल्याला होऊ शकतो का, त्या दृष्टिकोनातून आपण प्रिव्हेन्शन सुद्धा करू शकतो. डॉक्टर, अनुषंगाने ट्रीटमेंटचा भागही आपण समजून घेऊया आणि चर्चा पुढे नेऊया, परंतु इथे वेळ झाली एका छोट्याशा ब्रेकची. तुम्ही कुठे जाऊ नका, पाहत राहा. ब्रेकनंतर Talk Time मध्ये तुमचं सगळ्यांचं पुन्हा एकदा स्वागत. आपण बोलतोय Colon Cancer जागरुकता या विषयावरती आणि आपल्याला मार्गदर्शन करतात Dr. Manoj Mulchandani. आपण पुन्हा एकदा डॉक्टरांकडे जाणार आहोत. डॉक्टर, जसं तुम्ही आता उल्लेख केलात की बऱ्याच वेळेला आपल्याला आता हल्ली हे कळू शकतं की आपल्याला होऊ शकणार आहे का कॅन्सर, तर त्या अनुषंगाने किंवा ज्यांना कॅन्सर झालेला आहे त्या अनुषंगाने सुद्धा इन्व्हेस्टिगेशन किंवा डायग्नोस्टिक टेस्ट ज्या असतात त्या कुठल्या कुठल्या करणं अपेक्षित आहे?
तो सबसे पहले ज़रूरी है कि क्या साइन सिम्टम्स है ये कैंसर के।
बरं. हं.
तो, अ, रेक्टल ब्लीडिंग या मोशन के जगह से खून जाना एक इम्पॉर्टेंट, अ, अ, सिम्टम गिना जाता है।
हं. सिम्पटम.
अगर हम इंडिया में स्टडी किए थे जिसमें बताए थे कि 100 में से हार्डली एक जन पीछे अपने मोशन को देखता है, <laughs> तो I think वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट है कि लोग प्लीज़ अपने मोशन को पीछे चेक करें, क्योंकि इसमें पेन नहीं होता।
राईट. राईट.
तो ब्लीडिंग पेनलेस होती है, जो ब्लड जाता है उसमें पेन नहीं होता।
ओके. पेन नाही. राईट.
तो ब्ली-, तो हो सकता है वो पर्सन को ब्लीडिंग हो रही है और मे बी 2-3 महीने के बाद अगर उसने चेक किया तभी पता चला।
राईट.
तो वो पीछे मोशन, तो रेक्टल ब्लीडिंग एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम है इसका।
ओके.
दूसरा है कि, इंटेस्टाइन या मोशन का हैबिट चेंज होना, जो नॉर्मली एक या दो बार जाता है, अगर वो मोशन ज़्यादा जाने लगे या कम जाने लगे या उसका लैक्सेटिव यूज़ ज़्यादा हो, जो लैक्सेटिव यूज़ कर रहा है उसको लग रहा है कि मेरा लैक्सेटिव यूज़ जो मोशन जाने की दवाई है इंक्रीज हो रहा है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम है कोलोरेक्टल कैंसर के लिए।
हं, हं. हं. राइट. बरोबर, बरोबर. हं. ओके.
तो अगर ये दो सिम्टम्स है तो हम हेल्प सीक करने चाहिए।
हं.
दूसरा एक सिम्टम है कि अर्ज होना, मोशन होने के बाद भी लगना कि मेरा मोशन पूरा नहीं हुआ, रह गया रह गया, और ये रेगुलर बेसिस पे होना, तो उसे ये चेक कराना चाहिए।
अच्छा. ओके. राइट.
खाली रेक्टल ब्लीडिंग के बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि ऐसे नॉर्मल हम लोग सोचते हैं कि मोशन के जगह से ब्लीडिंग है तो पाइल्स है, बट अगर वो ब्लीडिंग दो या तीन हफ्ते से बावजूद रह रही है, अगर लोगों ने पाइल्स का ट्रीटमेंट किया है उसके बावजूद भी ब्लीडिंग रह रही है, अगर जिनका पाइल्स का ऑपरेशन या कुछ हो गया उसके बाद भी ये ब्लीडिंग है, तो प्लीज़ चेक कराना चाहिए कि ये पाइल्स के कारण ब्लीडिंग है कि कैंसर के कारण ब्लीडिंग है।
Piles right, right. हां, हां. हं, हं. हो. डेफिनेटली. ओके.
लेट स्टेज में इसमें पेट में दर्द होता है या वेट लॉस होता है।
ओके. ओके.
तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पहला सिम्टम्स है। अगर सिम्टम्स है और सस्पिशियस सिम्टम्स है तो एक्सपर्ट ओपिनियन लेना चाहिए।
हं, हं. डेफिनेटली.
अगर वो एक्सपर्ट ओपिनियन बराबर एग्जामिनेशन करे तो अगर रेक्टम या लो रेक्टम में कैंसर होता है तो वो क्लिनिकल एग्जामिनेशन या हम पेशेंट को एग्जामिन करने पे पता चलता है।
पता चल जाता.
उसके ऊपर होता है तो काफ़ी बार पता नहीं चलता। और अगर हमें सिम्टम्स है, जो ये सिम्टम्स मैंने बताए हैं और ये थोड़े टाइम से ज़्यादा है, तो कोलोनोस्कोपी करके टेस्ट है वो करानी चाहिए।
हं, हं. हं. ओके.
वो डायग्नोस्टिक है, वो कोलोनोस्कोपी करके पता भी चल सकता है क्या है।
बरं.
अगर समझो पेशेंट को सिर्फ पाइल्स है जैसे मैंने पहले बताया और उनको इंसिडेंटली पॉलिप्स डिटेक्ट होते हैं तो वो भी निकल सकते हैं।
हं, हं. ॲब्सोल्युटली.
कोलोनोस्कोपी करने के टाइम वो, वो अगर कुछ ट्यूमर है तो उसका बायोप्सी होके प्रूफ किया जा सकता है कि हमें कैंसर है कि नहीं।
हं. बायोप्सी. ओके. तर हे इन्व्हेस्टिगेशन म्हणजे आपल्याला सुरुवातीला हे करणं गरजेचं आहे.
या कर
आपल्याला जसं तुम्ही म्हणालात तसं की हे सिम्पटम्स जर का दिसले तर त्याच्याकडे आपण लक्ष द्यायला पाहिजे. जसं आपला आजचा विषय की जागरूकता, तर तीच आपण कुठेतरी ठेवली पाहिजे.
हाँ
परंतु आपण आता जसं म्हणतो की आता हे कोलोरेक्टल कॅन्सरमध्ये काही स्टेजेस किंवा काही टप्पे असतात का त्याचे प्रामुख्याने, त्याविषयी काय सांगाल?
हाँ, नाउ ये कैंसर के ब्रॉडली चार स्टेज होते हैं।
ओके.
ये कैंसर इनर लाइनिंग, अंदर की जो लाइनिंग है कोलोन और रेक्टम की, उससे चालू होता है, उसका नाम है म्यूकोजा।
हं, हं. म्युकोसा.
तो ये अंदर से चालू होके बाहर जाता है।
हं.
तो फर्स्ट थ्री स्टेजेस में ये कैंसर लोकलाइज्ड रहता है।
ओके.
इसका मतलब कि उस वो वही जगह पे रहता है। पहले स्टेज में म्यूकोजा और जो सेकंड लेयर है सब म्यूकोजा उसको इन्वॉल्व करता है।
हं, हं, हं.
सेकंड स्टेज में वो मसल तक पहुंचता है और तीसरे स्टेज में उसके जो लिम्फ नोड्स है, जो जैसे हमें टॉन्सिल होता है तो हमें गले में सूजन आती है, इससे कोलोन या रेक्टम में अगर कुछ जख्म या ट्यूमर होता है तो उसके जो लिम्फ नोड्स है वो स्वेल होते हैं।
राइट. हं.
तो थर्ड स्टेज में वो लिम्फ नोड पे जाता है।
हं.
फोर्थ स्टेज में वो ब्लड से स्प्रेड होके दूसरे ऑर्गन्स में जाता है। मोस्ट कॉमनली लिवर में जाता है।
अच्छा.
सेकेंड मोस्ट कॉमन ऑर्गन है लंग और रेयरली बोन और ब्रेन में जाता है।
ओके.
तो जनरली फोर स्टेजेस है।
4 स्टेजेस.
फर्स्ट थ्री स्टेजेस में अगर कैंसर है तो वो लोकलाइज रहता है और उसका इलाज वो यू कैन पोटेंशियली वो क्योरेबल स्टेज होता है।
ओके.
स्टेज फोर कैंसर जब भी वो दूसरे ऑर्गन्स में जाता है, आज नहीं रिसर्च होने के कारण वो कैंसर्स भी हंड्रेड परसेंट क्योरेबल नहीं बट लाइफ प्रोलॉन्ग कर सकते कर सकते।
कर सकते हैं, राइट.
तो बहुत रिसर्च हुई है, तो ये जनरली फोर स्टेजेस होते हैं कैंसर के।
ओके. आणि त्याच्या पुढे जसं आता आपण म्हटलं हे स्टेजेससुद्धा, तर मग स्क्रीनिंग नेमकं जे आहे ते कधी केलं पाहिजे? किंवा जसं तुम्ही मगाशी म्हणालात तसं की जर का आपल्या मोशनमध्ये ब्लिडिंग होत असेल कंटिन्युअसली किंवा डायरिया होत असेल, आपला ब्लीड होत असेल, तर त्याच्या वेळेला स्क्रीनिंग करणं गरजेचं आहे मग?
तो स्क्रीनिंग का मतलब होता है कैंसर के सिम्टम्स से पहले डायग्नोस करना।
अच्छा. ओके, ओके.
ना उस अपने देश में स्क्रीनिंग अवेलेबल नहीं है कोलोरेक्टल कैंसर के लिए।
ओ, ओके.
वेस्टर्न कंट्रीज़ में, अमेरिका में कोलोनोस्कोपी 40 टू 45 इयर्स के बाद रेकमेंड करते हैं, every two years to three years.
राइट. ओ. बरं.
United Kingdom में या यूरोप में काफ़ी देशों में स्टूल का टेस्टिंग रेकमेंड करते हैं कि उसमें ब्लड आया तो फिर वो पेशेंट को आगे कोलोनोस्कोपी करते हैं।
हं. हं.
तो वो United Kingdom government based system है, तो वो डायग्नोस होता है।
ओके.
अपने देश में ऐसा कुछ नहीं है, तो ये सिम्टम्स आने के बाद ही हम डायग्नोस कर सकते हैं।
ॲब्सोल्युटली.
इसमें एक और सिम्टम इंपॉर्टेंट है, हेमोग्लोबिन कम होना। अगर जिसे अनीमिया है वो भी एक इंपॉर्टेंट सिम्टम हो सकता है कोलोन और रेक्टल कैंसर का।
राइट.
तो अगर वो होए तो हम वो पेशेंट्स को कोलोनोस्कोपी के लिए रेकमेंड कर सकते हैं।
ओके. म्हणजे प्रामुख्याने आपण समजून घेतलं की नेमके इन्व्हेस्टिगेशन कशा प्रकारे केले पाहिजेत, कुठले केले पाहिजेत आणि जसं तुम्ही म्हणालात की सिम्पटम्स आल्यानंतर मात्र इमिजिएटली आपण एक्सपर्ट ओपिनियन हे घेतलं पाहिजे. ट्रीटमेंटचा भागही आपण समजून घेऊया डॉक्टर. इथे वेळ झाली एका छोट्याशा ब्रेकची, तुम्ही कुठेही जाऊ नका, पाहत राहा Talk Time. ब्रेकनंतर Talk Time मध्ये तुमचं सगळ्यांचं पुन्हा एकदा स्वागत. आपण बोलतोय Colon Cancer जागरुकता या विषयावर आणि आपल्याला मार्गदर्शन करतायत Dr. Manoj Mulchandani. डॉक्टर, आपण जसं म्हटलं आता की आपण समजून घेतलं एक्झॅक्टली हा कॅन्सर काय आहे, त्याची लक्षणं पाहिली आपण, कारणं तुम्ही सांगितली, त्याचबरोबर आपण टेस्टही बघितल्या कुठल्या करणं अपेक्षित आहे. आता सगळ्यात महत्त्वाचा भाग येतो तो म्हणजे ट्रीटमेंट किंवा उपचारांचा. आधुनिक शास्त्राच्या दृष्टिकोनातून नेमकं या सगळ्यावरती काय काय उपचार सध्या आपल्याकडे अवेलेबल आहेत?
सो जनरली जैसे हर कैंसर का ट्रीटमेंट है, कोलोन रेक्टल कैंसर में भी three broad categories of treatment होते हैं।
ओके.
एक है सर्जरी, एक है रेडिएशन थेरेपी जो मेनली रेक्टल कैंसर को देते हैं, और एक है कीमोथेरेपी या सिस्टमिक थेरेपी बोलते हैं।
राईट.
तो सर्जरी अगर स्टेज वन, टू और थ्री कैंसर तक है तो उसमें वो कोलोन का भाग with the nodes, radical surgery हम बोलते हैं, वो वो करनी चाहिए। वो वेरियस तरीके अवेलेबल है, ओपन सर्जरी, लैप्रोस्कोपिक सर्जरी और रोबोटिक सर्जरी।
ओके.
उसमें बहुत एडवांसमेंट्स हुए हैं जिससे पेशेंट चार पाँच छः दिन के अंदर घर जा सकते हैं।
हो.
नेक्स्ट है रेडिए रेडियोथेरेपी। रेडियोथेरेपी ने रेक्टल कैंसर का जो रिकरेंस रेट है या वापस आने के चांसेस बहुत कम कर दिए हैं।
वापस आणे. ओके.
तो वो रेडिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर थोड़ा एडवांस रेक्टल कैंसर है जो अनफॉर्चुनेटली अपने देश में डायग्नोस ऑलवेज एडवांस स्टेज पे होता है, उन्हें पहले रेडिएशन और कीमोथेरेपी दे और बाद में ऑपरेट करें तो उनके वापस आने के लोकली चांसेस कम होते हैं।
राइट. कम होते. ओके.
तो रेडिएशन मेनली रेक्टल कैंसर के लिए इम्पोर्टेंट है। कीमोथेरेपी बहुत सालों से दे रहे हैं और मैक्सिमम रिसर्च उसमें हुआ है। तो आजकल कीमोथेरेपी इतना इतने एडवांसमेंट्स है, आज टारगेट थेरेपी या बायोलॉजिकल थेरेपी जो हम बोलते हैं वो इवन कैंसर जो सब जगह स्प्रेड है उसको कम करना या इवन कोई कोई केसेस में क्योर करना वही पॉसिबल है।
हं. हं. अच्छा. ओके.
तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनके आजकल टेस्ट अवेलेबल है और मेडिसिन अवेलेबल है और अपने देश में सब अवेलेबल है।
हं.
तो अगर कोई पेशेंट को स्टेज फोर कैंसर है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इनट्रीटेबल है।
बरं.
आजकल ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है कीमोथेरेपी या सिस्टमिक थेरेपी बावजूद जिसमें उसका लाइफ प्रोलॉन्ग हो सकता है।
नक्की. पण आता आपण जसं म्हटलं की आता कॅन्सर म्हटल्यानंतर लोकांना ही भीती असते की आपण कधी ना कधीतरी मृत्यूपर्यंत जाणारच आहोत. तर त्या दृष्टिकोनातून स्टेजेस वाईज जर का विचार केला तर त्याचा सर्व्हायवल रेट काही असू शकतो आणि तो चांगला असू शकतो?
हाँ, तो कोलोरेक्टल कैंसर का सर्वाइवल बाकी कैंसर्स के हिसाब से ख़राब नहीं है।
नाही. ओके, ओके.
तो अगर स्टेज वन में डायग्नोस हो, जो अपने देश में बहुत कम होता है, तो अगर पॉलिप में कैंसर है तो वो पॉलिप निकाल दिया तो कैंसर ठीक हो गया, और या वो पार्ट ऑफ इंटेस्टाइन निकाल दी तो अगर स्टेज वन में पिक होता है तो ऑलमोस्ट 90% फाइव ईयर सर्वाइवल है।
कम आहे. हं. बरोबर. हां.
उसका मतलब है कि नब्बे टका लोग को पाँच साल के अंदर वो कैंसर नहीं आएगा, which is very good.
okay. बरोबर.
Stage two है तो ऑलमोस्ट 75% फाइव ईयर सर्वाइवल है, मतलब 75% लोगों को वो पाँच साल के अंदर कैंसर नहीं आएगा।
ओके.
और जनरली अगर Colon Cancer, रेक्टम कैंसर पाँच साल में नहीं आता है, उसके बाद उसके आने के चांसेस बहुत कम है, अनलाइक अदर कैंसर्स।
कम होते.
तो अगर हम ये चार या पाँच साल तक पेशेंट्स को रेगुलर फॉलोअप करें तो हम बोल सकते हैं कि अभी आप चिंता नहीं कीजिए, आपके कैंसर आने के चांसेस बहुत नेग्लिजिबल है।
हं. ओके.
थर्ड स्टेज में uh, थोड़ा सर्वाइवल कम है, बट आजकल अच्छे एडवांसमेंट्स के बावजूद थर्ड स्टेज कैंसर भी sixty percent five year survival है, मतलब पाँच साल तक सिक्सटी परसेंट लोग रहते हैं।
ओके. बरं.
स्टेज फोर में पाँच साल का सर्वाइवल हम नहीं देते हैं, हम दो साल का सर्वाइवल देते हैं, पर न्यूअर एडवांसमेंट्स के बाद thirty to forty percent people दो साल से ज़्यादा रहते हैं स्टेज फोर कैंसर के बावजूद।
ओके. ओके.
तो maybe in the next five पाँच से सात सालों में और रिसर्च होगा और इसका सर्वाइवल और बढ़ेगा।
हं. नक्की. आणि आपण मगासपासून जसं उल्लेख करतो आणि कॅन्सरमध्ये जे प्रामुख्याने दिसतं ते म्हणजे रिकरन्सचा एक जो भीती असते ती, आणि दुसरी गोष्ट की जसं आपण आत्ता म्हटलं असं की एक मृत्यूपर्यंत आपण जातो. तर त्या दृष्टिकोनातून मला तुम्हाला विचारायचं आहे की ह्या सगळ्यामध्येच रिकरन्सचा चान्सेस जो आहे किंवा या ॲडव्हान्स ट्रीटमेंटसुद्धा घेतल्यानंतर रिकरन्सचे जे चान्सेस आहेत ते किती असू शकतात साधारण?
तो अ, ये कोलोन और रेक्टम कैंसर में जैसे मैंने बताया पहले तीन से पाँच साल में ये रिकरेंस होता है। तो अ, ये स्टेज थ्री और स्टेज स्टेज थ्री कैंसर की स्टेज फोर में हम उसको क्योर नहीं बोलते हैं। स्टेज थ्री कैंसर में हमें फॉलोअप ज़्यादा रखना चाहिए क्योंकि उनमें वापस आने के चांसेस होते हैं। अगर वो लोग जल्दी पिकअप होता है तो उसकी भी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है। अगर वो लोकली पिकअप होता है तो ऑपरेशन या रेडिएशन से वो ठीक हो सकता है। अगर वो सब जगह पे चले जाता है तो फिर कीमोथेरेपी या सिस्टमिक थेरेपी देना पड़ता है। पर जनरली थर्टी टू फोर्टी परसेंट चांसेस है रिकरेंस के इन स्टेज थ्री कैंसर।
नक्की. सर, जाता जाता थोडक्यात प्रेक्षकांना काय सांगाल?
तो मैं ये ये अ, कहना चाहूँगा कि कोलोन और रेक्टम कैंसर जैसे हमने बताया lifestyle related and diet related भी है। तो अगर हम अपनी लाइफस्टाइल थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी, मोटापा कम करें और खाने में ग्रीन वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, अल्कोहल और टबैको दोनों कैंसर की इंसिडेंस को बढ़ाते हैं। तो अगर लोग जो ले रहे हैं वो उसे बंद करें और फ्रूट्स वेजिटेबल ज़्यादा खाएं, वेट कम करें तो हम कैंसर प्रिवेंट कर सकते हैं। पर प्रिवेंशन और अर्ली डायग्नोसिस दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिन्हें भी कोई सिम्टम्स हो कि खून जा रहा है, फर्स्ट चीज़ मैं बोलूँगा प्लीज़ अपने मोशन को चेक करो। रेगुलरली पीछे देख के अपना मोशन देखो, अगर उसमें ब्लड दिखे तो प्लीज़ सीक हेल्प, क्योंकि you could be having early cancer.
नक्की.
तो मोशन ब्लड जा रहा है या अपनी मोशन की हैबिट में चेंज हो या अपना खून कम हो, अनीमिया, ये तीन इंपॉर्टेंट सिम्टम्स है जिससे हम कैंसर जल्दी डायग्नोज कर सकते हैं। और जल्दी डायग्नोसिस मतलब पोटेंशियली फुल ट्रीटमेंट, मतलब वो पूरी तरीके से ट्रीट हो सकता है।
नक्की.
तो मैं तो मैं ये बोलूँगा कि प्लीज़ इस पे ध्यान दीजिए।
डेफिनेटली. म्हणजे जसं तुम्ही सांगितलं या नोटवरती लोकांनी आधी लक्ष दिलं पाहिजे, हे सगळ्यात महत्त्वाचं आहे, त्या-, जेणेकरून त्यांना उपचार लवकर घेता येतील. डॉक्टर, तुम्ही इथे एवढं छान मार्गदर्शन या विषयावर आज केलं त्याबद्दल धन्यवाद.
Thank you, thank you, thank you.
नमस्कार. या विषयासह Talk Time मध्ये आत्ता आम्ही इथेच थांबतोय. नमस्कार.